Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी वर्कबुक के सॉल्यूशन, जिसमें हमने इंग्लिश, विज्ञान और गणित के सॉल्यूशन देखे हैं। यहाँ पर हम सब्जेक्ट इंग्लिश की worksheet के आगे बढ़ेंगे। देखिए सॉल्यूशन में worksheet थर्टी टू तक हमने कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया है। अगर आपने किसी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे कंटिन्यू worksheet थर्टी थ्री। तो इससे पहले हमने प्रेजेंट टेंस के पार्ट्स को समझा था। अब यहाँ पर आपको मिक्स फॉर्म देखनी है, मिक्स फॉर्म मिलेंगी जिन्हें आपको पहचान करके लिखना होगा। तो हम पहले समझ चुके हैं, तो I hope कि ये आपको बहुत ईजी लगेगी। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, read the following sentence and identify the type of present tense. आपको सेंटेंस को रीड आउट करना है, देन आपको आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। जैसे फर्स्ट सेंटेंस है, the Vande Bharat Express departs at six A M from Jaipur. जो वंदे भारत एक्सप्रेस है वो छः बजे निकलती है जयपुर से। तो देखिए ये प्रेजेंट टेंस की बात हो रही है, बट प्रेजेंट के भी प्रेजेंट सिंपल टेंस की बात हो रही है। तो यहाँ पर हो जाएगा प्रेजेंट सिंपल टेंस, क्योंकि यहाँ पे देखिए डिपार्ट्स आया है जो कि शो कर रहा है कि ये प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है। ठीक है, तो यहाँ आपको लिख देना है present simple tense. Mohan is watering in the garden today. अब देखिए is am are plus I N G form मैंने आपको बोला था जो कि शो करता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को। तो यहाँ लिख देंगे मोहन आज पानी दे रहा है गार्डन में। ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। नेक्स्ट है Monica has been studying in the school for six year. Monica छः साल से स्कूल में पढ़ रही है। अब देखिए यहाँ पर हैज़ बीन स्टडिंग आया है, हैज़ के साथ में बीन लगा हुआ है, देन स्टडी में आई एन जी फॉर्म लगा हुआ है जो कि शो करता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को। तो यहाँ लिखेंगे present perfect continuous tense. Labours have finished their lunch recently. जो लेबर मजदूर जो है उन्होंने अपना लंच अभी अभी कंप्लीट किया है या पूरा किया है, खा करके वो अभी अभी फ्री हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हैव फिनिश्ड आया है, हैज हैव के साथ में अगर वर्ब की फॉर्म थर्ड देखिए आपको तो वो क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के एग्जाम्पल। तो यहाँ लिख देंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। लेबर्स है, बहुवचन है तो हैव आया है, और फिनिश में देखिए फिनिश की थर्ड फॉर्म आ गई फिनिश्ड। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, read the question and choose correct alternative. आपको अल्टरनेटिव चूज करने हैं। यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिए गए हैं, आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। We blank school almost every day in September. हम जाते हैं सितंबर में प्रत्येक दिन स्कूल, ऑलमोस्ट यानी लगभग लगभग हम सितंबर माह में स्कूल जाते ही हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा we go to school almost almost every day in September. Option A को करेक्ट कर देंगे। सेकंड है the doctor blank not blank today. तो यहाँ हो जाएगा the doctor is not coming today. ठीक है, ये नेगेटिव प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर हो जाएगा option A correct. Third question है my teacher blank in this city for ten years. तो यहाँ हो जाएगा हैज बीन लिविंग। मेरी टीचर इस सिटी में दस साल से रह रही है। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का एग्जाम्पल है। तो यहाँ हो जाएगा has been living, my teacher has been living in this city for ten years. The principal blank recently blank our school. तो यहाँ हो जाएगा the principal has entered recently has sorry the principal has recently entered our classroom. जो प्रिंसिपल है हमारे स्कूल के, उन्होंने अभी रिसेंटली यानी अभी अभी हमारी क्लासरूम में प्रवेश किया। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का एग्जांपल हो जाएगा ये। तो यहाँ पर हैज़ लग जाएगा, प्रिंसिपल सिंगुलर फॉर्म है तो हैज़ लग जाएगा रिसेंटली, देन एंटर में थर्ड फॉर्म लग जाएगी एंटर। तो ये डन होता है worksheet 33 का कंप्लीट सॉल्यूशन। आगे की worksheet के सॉल्यूशन भी देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हम देखते रहेंगे, तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।